फिर है चिकनगुनिया। चिकनगुनिया भी विषाणु जनित रोग होती है जो मच्छर के काटने से ही फैलता है। चिकनगुनिया जो रोग होती है उसे अल्फा वायरस के कारण फैलती है। इसका रोगवाहक क्या होती है? एडिस एजिप्टी मच्छर और एडिज अल्बो अल्बोटिंक्स मच्छर अल्बोटिंक्स प्रजाति की जो मच्छर होती है, इसके कारण ये जो चिकनगुनिया रोग होती है इसका फैलाव होता है। चिकनगुनिया शब्द अफ्रीका के बंधु और मोकोंडो भाषा से इसको लिया गया है, जिसमें क्या होता है, संधि शोथ होती है। इस रोग में क्या होता है, जोड़ जोड़ में दर्द होती है और शरीर में फफोले धब्बे उभर आते हैं। संधि जो कंजेक्टिव होती है, व्यक्ति को बुखार आता है जो एक सौ एक से एक सौ चार फ़ारेनहाइट तक होती है। बुखार उतर जाने पर के बाद भी ये पाँच से सात दिनों तक क्या होता है, सिर दर्द, अनिद्रा, थकान और ताकत में कमी, संधि शोथ बना रहता है। इसके उपचार के लिए क्या करना चाहिए, इस इस रोग से बचने के लिए पूरे शरीर को ढके ऐसा हमको वस्त्र पहनना चाहिए, मच्छर को भगाने के उपाय किए जाने चाहिए, घर के आसपास साफ सुथरा रखनी चाहिए और इस बुखार इस रोग में बुखार आने पर क्लोरोक्विन फास्फेट नामक औषधि का उपयोग करना चाहिए। फिर है साधारण जुकाम या नासा शोथ। साधारण जुकाम आप सभी जानते हो, जब हमको वायरल ऐसी सर्दी होती है तो कैसा लगता है, ये जो सर्दी होती है वो राइनो वायरस के कारण फैलता है और इसमें इसका लक्षण कैसे होता है, इस रोग के कारण श्वसन अंग जो होती है वो सर्दी संक्रमित हो जाती है, जिससे क्या होता है, नाक से नोजल संकुलता मतलब क्या होता है, स्राव होता है ना, पानी बहता है, आवाज़ भद्दी हो जाती है, मोटी आवाज़ आती है, खांसी होता है, सिर दर्द होता है, थकावट होती है और ये प्रायः तीन से पाँच सात दिन तक रहता है। इसका संक्रमण व्यक्ति खांसी और छींकने के साथ साथ छोटी छोटी बूंदों जैसे बूंदें जब स्वस्थ व्यक्ति के संपर्क में आती है तो उसे भी क्या होता है, ये संक्रमित हो जाती है। इसका उपचार क्या है, प्रायः जुकाम तीन से पाँच दिनों के अंदर स्वयं ही ठीक हो जाती है और इसमें औषधि क्या होता है, घ्राणी उत्तेजना की गंभीरता कम करने के लिए घ्राण मार्ग मतलब जो नोजल मार्ग होती है, नाक मार्ग होती है, उसको साफ करने के लिए ली जाती है। फिर है फंगल डिजीज। फंगल डिजीज में दांत देखते हो ना, त्वचा में दांत खाद खुजली होती है, वो क्या है, फंगल डिजीज होती है। तो इसी को ही कवक जनित रोग कहते हैं, जो कवक माइक्रोस्पोरम के कारण होता है।
इसका लक्षण क्या होती है? इस रोग में शरीर में क्या होती है? विभिन्न भागों पर त्वचा नाखून में दाग धब्बे हो जाते हैं और धब्बों में खुजली होती है, नमी बना रहता है वहाँ पर वहाँ पर रेड रेड कलर की हो जाती है, पैर की उंगलियाँ के बीच संक्रमण होने लगता है। संक्रमण की विधि क्या होती है? मिट्टी से ये संक्रमण फैलता है। व्यक्तियों में तौलिए, कपड़े, कंघी आदि का उपयोग करने से भी ये फैलता है। दांत के उपचार के लिए बहुत सी औषधि उपलब्ध है, अतः स्वयं पर उपचार करना अति आवश्यक होता है। फिर आगे है प्रतिजैविक। तो प्रतिजैविक क्या होती, आज अभी हम लोग कोरोना वायरस के वायरस के कारण बोलते हैं ना कि हमारे बॉडी में प्रतिरक्षा या इम्यूनिटी पावर होनी चाहिए, तो ये इम्यूनिटी ही क्या होती है, प्रतिरक्षा होती है। प्रत्येक जीव में रोगों से लड़ने की जो क्षमता पाई जाती है और जीवों में रोगों से लड़ने की जो क्षमता होती है उसे ही क्या बोलते हैं, प्रतिरक्षा कहते हैं। प्रतिरक्षा तंत्र क्या होती है? प्रतिरक्षा विज्ञान को एडवर्ड जेनर ने रखी थी, इसीलिए प्रतिरक्षा तंत्र के जनक कहा जाता है। किसको? एडवर्ड जेनर को। हमारे शरीर में बी तथा टी कोशिका के कारण ये पैदा होते हैं। वास्तव में बी कोशिका टी कोशिका में होने वाले, बी कोशिका टी कोशिकाएँ प्रेरित होने के बाद बहुत सी प्रभावी याददाश्त कोशिकाएँ को पैदा करती है। प्रभावी कोशिकाएँ आक्रमण करने वाले एंटीजनों को क्या कर देती है, नष्ट करने में सहायता करती है। जो हमारे बॉडी में जो हमारे बॉडी में आक्रमण करती है उसको क्या करते हैं, एंटीजन उसको नष्ट कर देती है। जबकि या, याददाश्त कोशिकाएँ दूसरे आक्रमण के समय फिर से उसे प्रभावी बना देती है। इसे याददाश्त कोशिकाओं को उत्पादित करती है। प्रभावी कोशिकाएँ केवल कुछ समय तक जीवित रहती है, जबकि याददाश्त कोशिकाएँ बहुत दिनों तक जीवित रहकर अपने कार्य को संपादन करती है। कुछ याददाश्त कोशिकाएँ जीवन भर बनी रहती है। इसी कारण से खतरनाक संक्रामक बीमारी दोबारा नहीं होती, क्योंकि जब दोबारा उसका आक्रमण होता है तो शरीर में याददाश्त कोशिकाएँ उसके आक्रमण को अप्रभावी बना देता है। हमारे शरीर में याददाश्त कोशिकाएँ पील्हा, लसिका गांठों में संरक्षित होती है। जब कोई बीमारी एक बार होती है और प्रतिरक्षा के विकसित हो जाने पर के कारण दोबारा नहीं होती है। इस प्रकार की प्रतिरक्षा को उपार्जित या सक्रिय प्रतिरक्षा कहते हैं। होता है ना, हमारे बॉडी में क्या रहती है, इम्यूनिटी पावर रहती है। इम्यूनिटी पावर क्या है? यही पील्हा और जो पील्हा होती है या लसिका होती है, यही क्या होती है, प्रतिरक्षा होती है, जो हमारे बॉडी को क्या करती है, जो वायरस है या जो बैक्टीरिया है, वो जब हमारे बॉडी में आक्रमण करती हैं तो ये सभी सेल्स क्या करती है, उसको मारने का सैनिक के समान कार्य करती है और उसको मार के हमारे शरीर को प्रतिरक मतलब हमारे शरीर की रक्षा करती है। तो इसमें टी और बी कोशिका होती है। एक कोशिका का कार्य क्या होती है, इन वायरस को मारने का, और दूसरी कोशिका का कार्य क्या होता है, याददाश्त रखने का। मतलब उसको जो जो कोशिका मारता है वो नष्ट हो जाता है, लेकिन एक कोशिका क्या करती है, उस घटना को याद रखे रहता है। इससे क्या होती है, जब दोबारा कोई वायरस या बैक्टीरिया हमारे बॉडी में आक्रमण करती है तो उसको फिर से वो रिवाइज हो जाता है कि यही जो बैक्टीरिया वायरस है इससे पहले भी हमारे शरीर में आक्रमण हुआ था। तो क्या कर देते हैं, उसको डबल से उसके ऊपर आक्रमण करके उसको नष्ट कर देते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे बताया गया है। हमारे शरीर में टी और बी एक ऐसी कोशिका होती है जो हमारे शरीर को वायरस, बैक्टीरिया जो भी बाहरी एंटीजन होती है उसके आक्रमण से हमारे शरीर को बचाता है और ये याददाश्त भी रखती है। दूसरी पील्हा और जो लसिका होती है वो क्या होती है, हमारे शरीर की जोड़ों में एकत्रित होती है। जो बाह्य जो वायरस होती है, बैक्टीरिया होती है, उसके आक्रमण से हमारे शरीर को रक्षा करती है। यही क्या होती है, इम्यूनिटी पावर होती है। फिर इसके प्रकार होते हैं। इसके प्रकार क्या है, स्वाभाविक प्रतिरक्षा, और इसके दो प्रकार होती है, एक है स्वाभाविक प्रतिरक्षा, दूसरा उपार्जित। तो ये वाली उपार्जित प्रतिरक्षा जो याददाश्त कोशिका पील्हा और वो होती है, ये इसी ही, इसे ही उपार्जित उपार्जित प्रतिरक्षा कहते हैं। तो ये आगे, ये जो आगे स्वाभाविक प्रतिरक्षा और उपार्जित प्रतिरक्षा, इसको नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे।